नमस्कार मित्रो में दोक्र दर्मेंद देसी गोइल तर्यामीड वास्तेव के रेट्र लजर आज अमाई एक कंसल्टिंग की ओफिस में वास्तू देखने के लिए वास्तू दिखाने जा रहे हैं इस प्रोपर्टी में जो इस ओफिस है एंधिस में वास्तू से पहले की किया यह पूरा कॉंपलेक्स जो है वो साउथ का है और आप समझते है कि साउथ की जो भी प्रोपटी है वह आप अभी भी बोद्विडिविटी नहीं मिल पकी तो अभी यहां पे जो गंसल्डिंग के ओफिस उसका वास्तों आपको दिखाने जा रहे हैं लालो हलो यह यहां की ओफिस है जिसका हम कंसल्डिंग करने वाला है यह जो पूरा फैस है वो साउथ का है और आप समझ देखते हैं कि साउथ में कभी भी यह में पोजिटिव एनर्जी नहीं मिलती है तो इस पोजिटिविटी यहां पे कैसे क्रियेट हो सकती है अगर इस हाउथ के एनर्जी है तो हमने यहां पे जो एनर्जी देखने के लिए पोजिटिव एनर्जी का डिय ने डाला है तो यहां पे हमें क्या पोजिटिविटी क्रियेट मिल रही है वो हम देखेंगे कितने परसें पोजिटिवीटी है और कितने परसें नेगेडिवीटी तो यहां main entrance है यहां से हम देखना start करते है तो यहां पर हमें all over negativity मिल रही है अगर main entrance में हमें कोई energy नहीं मिल रही है तो वो last तक जाने काई कोई मतलब भी नहीं है अब हम आते है next second step में यह जो open beam है यहाँ पे यह भी काफी negativity create करता है यहाँ पे देखेंगे हम कम से कम 10% हम लोग 10 feet अंदर आ चुके है और यहाँ पे हमें कोई energy नहीं मिल रही है अब हम आते हैं last के और यहाँ के जो last की corner है के दिवाल है यह office है बाजू में पूरा इनका दूसरा office है वो भी हम आपको लिखाएंगे यह जो office है यहाँ के last तक में बीच तक तो हमें positivity नहीं मिल रही है first में भी नहीं मिल रही थी अब हम last में खड़े है last में भी 0% positivity तो इसका मतलब यह है कि all over हमें कहीं भी भी positivity नहीं मिल रही है क्योंकि यह south की property है और आप सब लोग जानते है कि south की जो दिशा है उस दिशा कोई भी खराब नहीं है लेकिन उस दिशा के जो देव है वो यमराज है और मंगल देव है वो फ्ट्रॉंग माइं के है इसलिए उस दिशा से में कभी भी positivity नहीं मिल सकती है तो ये वीडियो हमने आपको बर्दिक बनाया था कि वास्तू से पहले की इस office के energy क्या है और पिरामीर वास्तू रेमिरिज करने के बाद यहां के क्या energy create होगी तो इसके बाद के वीडियो में भी हम आपको